नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका हमारे Channel DEEP SECRETS में। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं भगवान कृष्ण द्वारा बताई गई शत प्रतिशत दंग कर देने वाले ऐसे पांच सत्य जो आज के युग कलयुग से जुड़े हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण द्वारा पहले ही भविष्यवाणी हो चुकी थी कि कलयुग में मनुष्य कैसा होगा, उनका जीवन कैसा होगा, जीवन कैसे व्यतीत होगा, लोगों का व्यवहार एक दूसरे के प्रति कैसा रहेगा, ये सब श्री कृष्ण द्वारा पहले ही बताया जा चुका था। अगर ये Video आपको पसंद आए तो कृपया इस Video को लाइक करें और सब्सक्राइब करें हमारे Channel DEEP SECRETS को। नोटिफिकेशन बटन भी दबा दीजिए ताकि हमारी बनाई हुई सारी वीडियोस आप तक जरूर पहुंचे। चलिए शुरू करते हैं। महाभारत काल में भगवान श्री कृष्ण द्वारा कलयुग के इन पांच सत्यों का विस्तार पूर्वक विवरण हो चुका था। तो दोस्तों, आज हम आपको बताते हैं वो पांच सत्य। बात महाभारत काल की है, जब पांचों पांडवों के मन में कलयुग के बारे में जानने की जिज्ञासा उठी। तब पांचों पांडवों ने भगवान श्री कृष्ण से प्रश्न पूछे कि आखिर कलयुग में इंसान कैसा होगा, लोगों के विचार कैसे होंगे और मोक्ष प्राप्ति कैसी होगी। ये सभी प्रश्न सुनकर भगवान श्री कृष्ण ने पांचों पांडवों को वन में जाने का आदेश दिया। कुछ देर बाद जब पांचों pandav वन से वापस आए और उन्होंने जंगल में जो कुछ भी देखा, उससे उनके मन में बहुत सारे प्रश्न आए। युधिष्ठिर का प्रश्न। सबसे पहले युधिष्ठिर ने श्री कृष्ण को बताया कि उन्होंने वन में दो सूंड वाले हाथी को देखा। तब कृष्ण ने कहा कि कलयुग में ऐसे लोग राज करेंगे जो बोलेंगे कुछ और करेंगे कुछ। ये लोग दोनों ओर से शोषण करेंगे। भीम के प्रश्न। उसके बाद भीम ने बताया कि उसने वन में देखा कि एक गाय अपने बछड़े को इतना चाट रही थी कि उस बछड़े का खून निकलने लगा। तब श्री कृष्ण ने इसका अर्थ बताया कि कलयुग का मनुष्य अपने बच्चों से इतना आसक्त होगा कि ऐसी ममता के कारण बच्चों का विकास ही रुक जाएगा। यदि किसी का पुत्र साधु बना तो सभी उसके दर्शन करेंगे, परंतु यदि स्वयं का पुत्र साधु बना तो माता-पिता दुखी हो जाएंगे, रोएंगे कि मेरा पुत्र इस राह पर क्यों जा रहा है। कलयुग में लोग बच्चों को मोह माया और परिवार में ही बांध कर रखेंगे, इस तरह उनका जीवन वही नष्ट हो जाएगा। फिर कृष्ण ने कहा कि तुम्हारे पुत्र तुम्हारे नहीं बल्कि तुम्हारे पत्नियों के आत्मा है और पुत्रियां तुम्हारी आत्मा है। ये शरीर मृत्यु की आत्मा है और आत्मा परमात्मा की आत्मा है। अर्जुन के प्रश्न।
इसी तरह भीम के बाद अर्जुन ने बताया कि उसने एक पक्षी को देखा जिसके पंख पर वेद की रुचि लिखी हुई थी, परंतु वह एक मनुष्य का मांस खा रहा था। यह देखकर मैं आश्चर्यचकित हो गया। तब श्री कृष्ण ने बताया कि कलयुग में ऐसे लोग होंगे जिन्हें विद्वान कहा जाएगा, किंतु उनकी मंशा यही होगी कि किसी की मृत्यु हो जाए और उसकी संपत्ति अपना लिया जाए। व्यक्ति का औहदा चाहे कितना भी बड़ा क्यों ना हो, किंतु उसकी दृष्टि हमेशा दूसरों की संपत्ति पर ही रहती है। ऐसे लोग बहुत होंगे जो दूसरों के धन को छीनने के अतुर होंगे। वास्तविक संत तो काफी कम ही होंगे। नकुल के प्रश्न। अर्जुन के बाद नकुल ने श्री कृष्ण को वन के बारे में बताया। नकुल ने कहा कि मैंने देखा एक भारी चट्टान पर्वत से गिरा और बड़े से बड़ा वृक्ष भी उसे नहीं रोक पाए, परंतु एक छोटे से पौधे से टकराकर वह चट्टान वहीं रुक गया। तब इसका अर्थ बताते हुए श्री कृष्ण ने कहा कि कलयुग में मनुष्य की बुद्धि सीन होगी, उसका जीवन पतन होगा और इस पतन को धन या सत्ता के वृक्ष रोकने में सक्षम नहीं होंगे, किंतु हरिनाम रूपी एक छोटे से पौधे से मनुष्य का जीवन पतित होने से रुक जाएगा। हरि कीर्तन से मनुष्य की बुद्धि प्रबल होगी। सहदेव का प्रश्न। अपने चारों भाइयों की तरह सहदेव ने भी भगवान श्री कृष्ण से वन की बात बताई। सहदेव ने बताया कि उसने वन में अनेकों कुएं देखे, जिनमें से केवल बीच का कुआं खाली था, जो कि सबसे गहरा था। कृष्ण ने सहदेव को इसका अर्थ बताते हुए कहा कि कलयुग में धनी व्यक्ति अपने शौक के लिए पुत्र विवाह में, उत्सवों में, बहुत आयात में धन खर्च करेंगे, परंतु यदि किसी भूखे को देखेंगे तो उसकी सहायता करने में किसी को कोई रुचि नहीं होगी। इंद्रियों की संतुष्टि, मदिरा पान, मांस भक्षण और व्यसन में धन खर्च किया जाएगा। जो लोग ऐसी आदतों से दूर होंगे उन पर कलयुग का नहीं बल्कि परमात्मा का प्रभाव होगा। तो दोस्तों, ये है कलयुग के पांच कड़वे सत्य, और ये सच भी है कि ये सब इस युग में हो रहा है। मनुष्य बहुत बदल चुका है। तो दोस्तों, अगर ये Video आपको पसंद आए तो कृपया लाइक कीजिए इस Video को और शेयर कीजिए अपने परिजनों के साथ। सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को दोस्तों, और घंटी का बटन भी दबा दीजिए ताकि ऐसी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। यूं ही बने रहिए दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही Video के साथ। धन्यवाद।